Good morning class 8 subject math. Today we will understand questions of fourth unit test revision work. Question है find the area of quadrilateral P Q R S. देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, हमें एक quadrilateral P Q R S given है और उसका हमें एरिया फाइंड करना है। सॉल्यूशन, सबसे पहले हम ये देखेंगे कि इसमें हमें क्या क्या गिवन है। देखिए इसमें हमें इसका जो डायगोनल है वो गिवन है। डायगोनल की जो मेजरमेंट है वो है 5.5 सेंटीमीटर। इसकी टू हाइट गिवन है, एच वन जो है वो 2.5 सेंटीमीटर है और जो एच टू है वो 1.5 सेंटीमीटर गिवन है। अब हम क्या करेंगे, ये जो वैल्यू है उस एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल के फॉर्मूले में पुट करेंगे। तो we know that area of quadrilateral P Q R S equal to होगा one upon two into D bracket में H one plus H two, जहाँ पे डी जो है वो डायगोनल है और H one H two height है। हम इसमें वैल्यू पुट कर देंगे। तो जब वैल्यू पुट करेंगे तो वहाँ पर जाएगा one upon two into D जो है वो फाइव पॉइंट फाइव है, फाइव पॉइंट फाइव पुट करेंगे, ब्रैकेट में H one plus H two की वैल्यू पुट करेंगे, इन्हें सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करके जो इनका आंसर आएगा वो आएगा इलेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे जो quadrilateral P Q R S है उसका एरिया हो जाएगा eleven centimetre square. Question number two, the area of rhombus is 240 centimetre square and one of the diagonal is 16 centimetre. Find the other diagonal. देखिए इस क्वेश्चन में क्या है कि जो रोम्बस है, एक रोम्बस है उसका एरिया गिवन है और साथ में इसके एक डायगोनल गिवन है जिसकी मेजरमेंट 16 सेंटीमीटर है। हमें क्या करना है, जो अदर डायगोनल है उसकी मेजरमेंट फाइंड करनी है। सॉल्यूशन करते हैं। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, let length of one diagonal D one, हमने मान लिया जो फर्स्ट डायगोनल है उसकी जो लेंथ है वो डी वन है और वो गिवन है हमें 16 centimetre. Length of the other diagonal, हमने मान लिया जो अदर डायगोनल है वो उसकी लेंथ है डी टू, ठीक है। Area of the rhombus, area of rhombus क्या होता है, one upon two D one into D two, ठीक है, जहाँ डी वन डी टू क्या है उसके डायगोनल है। अब जाने का एरिया ऑफ द रोम्बस, वहाँ हम क्या करेंगे, रोम्बस के एरिया को पुट करेंगे, equal to one upon two ऐसे रहेगा, into D one, D one जो है सिक्सटीन सेंटीमीटर गिवन है, सिक्सटीन रखेंगे, इंटू डी टू गिवन नहीं है तो डी टू ऐसे रख देंगे, तो ये हो जाएगा two hundred forty equal to one upon two into sixteen into D two. अब हमें डी टू फाइंड करना है तो डी टू तो यहीं रहेगा और सारे वैल्यू दूसरी साइड आ जाएंगे, तो ये हो जाएगा D two equal to two hundred forty into two upon sixteen. अब जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा D two equal to thirty centimetre. तो इसका आंसर हो जाएगा, जो अदर डायगोनल है उसका आंसर हो जाएगा thirty centimetre. Thank you student, I hope you will understood.